वालों को आश्वास करते हैं कि पुलिस पर किसी भी तरह कोई भी प्रेशर नहीं है बिल्कुल नहीं आएगी पुलीस प्रेशर में पुलीस साथ में खड़ी है आपके यहां पर भी हम खड़े हैं और ऐसे ही खड़े रहेंगे अभी इसके साथ जितने फैक्ट्स हैं जो हमारे पास वीडियोज अवेलेबल हैं उसके हिसाब पर जितनी इंक्वाईरी हो पाएगी जो जो सेक्शन उसमें बनता होगा लगेगा इंक्लूट किया जाएगा उसके हिसाब से पूरी कारिवाही होगी पूछ रहे हैं वही मैटर ऑफ इंक्वाईरी वही मैटर ऑफ इंक्वाईरी है कि जब वहाँ पर पूलिस वाले प्रसेंट थे तो ऐसे बंदों को वहां से क्यों नहीं हटाया गया जब सब्सक्राइब करें जब तक मैं यहां पर चौक में आप सब्सक्राइब पूरी करनी है जब तक मैं यहां पर चौक में आप सब के साथ खड़ा रहूँगा वही समय है जिसमें मैं वह सारा काम कर सकता हूँ और मटेरियल ले सकता हूँ उन बंदों की पकड़ाई कर सकता हूँ मेरी पूरी टीम इस बात पर लगी हुई है हम जब आप मान के चलिए जब से हमें खबर आई है तब से आप किनी से भी पूछ लीजेगा फिणी से पूछें जो अभी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कि मैं उनके साथ कितने देर ख़ड़ा रहा हूँ जम्मू कशंीर के सारे सिंयर्, मेरे सिंयर हो गए, С.P. Sahaब हो गए, परस्नल ही मुझे कितना अपर्ट मिला है सारे सिंयर् साथ में खड़े रहे हैं junior formation से भी पूरा तरीके से support मिला है मेरे SHOs मेरे साथ खड़े रहे हैं जिनसे जो काम होना है investigation का जो proper काम होना है वो सारा चालू है अभी तक की investigation में जैसे आपने भी Facebook live देखी हुई है CCTV footage वहाँ पर और जादा ढूंडी जा रही है जो scene of crime था उसको पूरो प्रॉपर तरीके से analyze किया गया है FSL को अब वो सारी चीज़े forward की जाएंगी जो arrests है उन सब के नाम और उन सब का पता और उनका लेखा जोखा आपके पास है जो पीछे conspiracy में लोग involved थे directly वहाँ नहीं थे लेकिन उनका हाथ पर भी था हमारे इस शक्स की death में उनको भी relevant sections के अंदर बुक किया गया है किया जाभी रहा है आपके section साथ 302 307, 323, 447, 147 रायत हो सकती है और हो सकती है नहीं होंगी ये आश्वासन है कि होंगी जो बड़े नाम इसमें आ रहे हैं सबसे पूचताच की जाएगी आप बात यही है जैसे investigation आगे बढ़ती है आप लोग जानते हैं जब हमारे पास ground होता है हम questioning के लिए तभी किसी को बोला सकते हैं उसके लिए जरूरी है कि investigation अनिंडर्ट चले हम लोग सयोग की आशा भी करते हैं और हमें सारी जितने allegations इस बारे में लगाए गए हैं conspiracy जितनी है उसको अनिर्ट करने के लिए समय की ज़रूरत करते हैं कितनी देर ये report जो है जो SIT बनाई गई है इसकी report कितने time manner में जो है मुझे जैसे ही मौका मिलेगा जल्दी से जल्द होगा मैं आपको नहीं कह सकता 78 दिन, 89 दिन, 70 दिन, 20 दिन, एक दिन मैं आपको दिनों में नहीं बता सकता क्योंकि आप लोगों की तरह अभी मैं भी यहीं पर खड़ा हूँ मुझे भी नहीं पता है कि ये conspiracy कितने पीछे तक जाती है जो पीछे की conspiracy है कि यहां पर एक जमीन को जो कहा जाता है कि कई बार बेचा गया है allegations लगाए हैं, वो भी matter of investigation है इन दोनों चीजों को ढूंडने के लिए कागजों से गुजरने के लिए लोगों से पूचताच करने के लिए समय लगता है यानि कि revenue officials का सीधा-सीधा हाथ होना उनके ओपर भी किस करना की कारवाहिक है यही जितने allegations हैं, उन पर proper investigation हो, फिर जो requisite कारवाही होगी वो होगी लेकिन उसके लिए यह जरूरी है कि मैं उन कागजों को खुद गुजर सकूँ, मेरे साथ जो team member हैं हम उन कागजों को देख सकें, उन बंदों को questioning के लिए बुला सकें वो revenue records भी देखे जाएंगे, वो बंदे भी बुलाए जाएंगे इसके पीछे जो larger conspiracy है, वो भी अनर्थ की जाएगी और यहाँ पर जो कमिया खामिया रही है उनके पीछे अगर criminal intent है, तो criminal charges लगेंगे और अगर criminal intent नहीं है, simply incompetence है, कमिया है तो उसके खिलाब भी action लिया जाएगा, इस बात पर आप लोगाएंगे मैं मैदम बीजी कहना चाहूँगा, जो deployment होना चाहिए था प्रोसेस आप जानते हैं, जब दो गुटों की दीच में चवड़ा होता है, तो प्रोसेस बहुत तेजी से डेवलप होती है, अगर प्रोसेस बहुत तेजी से डेवलप हो रही है, तो इतना for thought अफसरों में होना चाहिए, कि वो पहले से extra deployment मंगा कर रखें, उन चीजों में जो जो वही, incompetency की जो जो कमिया है, वो सारी की सारी matter of inquiry है, उनकी के लाख action दिया जाए परिवार को किस तरह से आप confidence में ले सकते हैं, क्यूंकि पिछनी जो कारवाही देखी की है, हमने जानिपूर में जो सुसाइड हुआ, उसमें जो SHO जो है, वो भी लाइन में हाजिर हुए है, कही कैसी है, जो इन लोगों के मन में यह है, कि पुलीस सिर्फ धूर जूंक रिये, कि DPL अटेच कर दिया, जब गड़े में डालना होता है, तो उसे गहरा खुदा जाता है, उसमें लगता है समय, investigation ऐसा ही होता है, जितनी गहरी investigation होती है, उतने सजा मिलने के chances जादा होते हैं, उतनी सजा तगड़ी होती है, परिवालों को आशवास करते हैं, कि पुलीस पर किसी भी तरह का कोई भी प्रेशर में, पुलीस साथ में खड़ी है आपके, यहां पर भी हम खड़े हैं और आप ऐसे ही खड़े रहेंगे, हमें बस सहयोग की जरूरत है, हमें समय की जरूरत है, और समय की जरूरत कैसे है, वो मैं आप लोगों को, अल्रेडी मैंने बताएगे.